दोस्तों अगर आप सिटी पर्पज़ से गाड़ियां चाहते हैं तो कहीं ना कहीं दो गाड़ियों को आप ज़रूर देखते होंगे अपने बजट में, जो कि पाँच से छः लाख सात लाख के बजट में आ जाती है। और जिसमें कि दोस्तों पहले नंबर में आती है हमारे पास में मारुति नेक्सा की तरफ से आने वाली मारुति ये इग्निस गाड़ी, और इग्निस को काफ़ी ज़्यादा लोग पसंद करते हैं। बट यहाँ पे क्या होता है कि सेम प्राइस या थोड़े बहुत प्राइस बढ़ा के हमारे पास में wagon r भी अवेलेबल है, या अगर सेम वेरिएंट में जाते हैं तो प्राइस कम में भी मिल जाती है। बट एक्चुअल में कन्फ्यूज़न बहुत ज़्यादा क्रिएट हो जाता है कि दोस्तों कौन सी गाड़ी लें, wagon r लें या फिर इग्निस लें, और कौन सी लेना हमारे लिए वैल्यू फॉर मनी रहेगा। वेल, इसी डाउट को हम आज मैं क्लियर करूंगा। Well welcome back to mister cars, मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप कुमार। चैनल पे नए हैं तो please it's humble request subscribe कर लीजिए, नहीं तो बहुत सारे कंपैरिजन वीडियोस आप मिस कर देंगे। तो बिना किसी देरी के चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great.
दोस्तों अगर बात की जाए wagon r के बारे में तो wagon r आपको पता है हैचबैक में काफ़ी ज़्यादा लोग पसंद करते हैं। एक बल्कि लुक के साथ में गाड़ी आ जाती है और हैचबैक में ठीक ठाक सी गाड़ी मानी जाती है। इवन लुक तो वैसे इग्निस और wagon r का मतलब ठीक ठाक ही, ऐसा कुछ बहुत ज़्यादा खास नहीं लगता है। बट थोड़ा कन्फ्यूज़न यहाँ पे क्रिएटिंग का पता है सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि गाड़ी थोड़ी सी बड़ी देखने में ये लगती है, बट एक्चुअल में ऐसा है नहीं। क्यों नहीं ऐसा, वो मैं आपको एग्जैक्टली मेजरमेंट यानी कि एग्जैक्टली कितनी लेंथ विड्थ हाइट सारी चीज़ें मैं बताऊँगा। साथ में दोस्तों इंजन में बहुत बड़ा डिफरेंस आपको देखने के लिए मिल जाता है। वैसे ये जो गाड़ी मेरे पास में खड़ी है इग्निस, ये काफ़ी हद तक वैल्यू फॉर मनी है, जस्ट because पहली चीज़ तो ये बेस मॉडल है इग्निस, आपको सिग्मा वेरिएंट मेरे पास में खड़ा हुआ है, जो कि आपको ये पड़ जाता है पाँच लाख चौरासी हज़ार रुपये में एक्स शोरूम कीमत है। वहीं क्या है छः लाख रुपये में वो हमारे पास में wagon r का वी एक्स आई मॉडल है, यानी कि वो सेकंड बेस मॉडल आपको देखने के लिए मिलता है। बट दोस्तों इसमें क्या क्या खास मिलेगा वो मैं आपको बता दूँ। सबसे पहली चीज़ पता है क्या है कि wagon r में आपको मिलता है वन लीटर इंजन मिलता है, के टेन सी का वन लीटर इंजन मिलता है, जो कि नौ सौ अट्ठानवे सी सी इंजन आपको मिलेगा, जो कि आपको sixty five H P power plus में एट्टी नाइन एन एम का टॉर्क गाड़ी जनरेट करके देती है। अगर बात की जाए मारुति इग्निस के बारे में तो यहाँ पे ये गाड़ी आपको one point two litre V V T engine के साथ में मिल जाती है। साथ में अच्छी बात दोस्तों ये कि ये आपको eighty one B H P power plus one hundred thirteen N M का टॉर्क आपको गाड़ी जनरेट करके दे देती है। मीन्स पावर के मुकाबले ये गाड़ी भाई पहले जीत चुकी है और काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। और 1.2 लीटर मतलब कि एक ज़बरदस्त पावर आपको मिल जाती है, वही आपको जो आपको स्विफ्ट में देखने के लिए मिलती है या डिज़ायर में आपको मिलेगी, इवन अगर बलेनो में भी जाएंगे तो सेम इंजन आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो ये खास बात है दोस्तों इस गाड़ी की, जिसकी वजह से ये पहले ही विनर हो जाती है कंपेयर टू wagon r. अब अगर बात की जाए गाड़ी के लुक्स के बारे में तो गाड़ी के लुक्स खैर ये अपना पर्सनल चॉइस हो सकता है, जस्ट बिकॉज दोनों गाड़ी को अलग अलग लुक है और बहुत से लोगों को wagon r पसंद है, बहुत से लोगों को इग्निस पसंद है। लेकिन दोस्तों अगर बात की जाए सिटी पर्पस से, सिटी में कौन सी चलाने में ज़्यादा कंफर्ट रहेगा, ज़्यादा आपको आराम मिलेगा, तो नो डाउट आपको इग्निस को चलाने में बहुत ही मज़ा आएगा, जस्ट बिकॉज इसकी राइडिंग, जो इसकी ड्राइविंग क्वालिटी बहुत ही बेहतर है, स्टीयरिंग बहुत ही मतलब इसका काफ़ी ज़्यादा कह सकते हैं कि बहुत ही ईजिली आप आराम से सिटी में ड्राइव कर सकते हैं। 1.2 लीटर आपको इंजन मिलता है और सबसे बड़ी चीज़ पता है क्या है कि इसका जो इंजन है बहुत ही खास है, बहुत ही रिफाइंड इंजन आपको इसमें मिलता है, जो कि आप जब चलाते हो तो गाड़ी बहुत ही स्मूथली आपकी चलती है। इवन कुछ चीज़ें मतलब इस गाड़ी की यही बहुत ही अच्छी हैं जो कि आपको उसमें नहीं मिलती है। फर्स्ट ऑफ ऑल पता है क्या है, wagon r में आपको एक बहुत ही बड़ी चीज़ मिलेगी दोस्तों, वो है क्या कि इसके जो एसी के वेंट्स हैं वो बहुत ही थोड़े से गलत टाइप के दे दिए गए हैं। मुझे एक्चुअली लगता है क्योंकि मैं खुद जब इस गाड़ी में बैठता हूँ तो मुझे एसी की हवा नहीं लगती है। पता है क्या, आप देख सकते हैं यहाँ पे ड्राइवर साइड पे जो ये एसी के विंडो दिए गए हैं तो ये आपके फेस पे आता ही नहीं है। आप ड्राइविंग चला रहे हैं, मतलब बहुत ये थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक भी करता है और कई बार आपको इरिटेट भी कर देता है। तो ये चीज़ आपको इग्निस में नहीं मिलेगी। इग्निस में आपको प्रॉपर आपको मतलब जहाँ पे एयर चाहिए वो आपको आराम से एयर मिल जाती है। ये सबसे बेस्ट पार्ट है। अगर बात की जाए गाड़ी की फ्रंट में क्या क्या चीज़ें मिल जाती है, फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप इग्निस में देखेंगे तो क्रोम का वर्क आपको भरपूर मिलता है। जो क्रोम की डिज़ाइन है, फ्रंट में ग्रिल है, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत आपको लग रही है। यहाँ पे देख सकते हैं यू शेप में आपको मिलती है क्रोम की डिज़ाइन। प्लस में ये जो गाड़ी का लुक है, एक कह सकते हैं फुल स्पोर्टी लुक आपको इग्निस में देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं हैलोजन में बल्ब लगे हुए हैं, काफ़ी बहुत ही बड़ी सी यहाँ पे बल्ब आपको देखने के लिए मिल जाते हैं और फ्रंट का लुक काफ़ी ज़्यादा बेहतर लग रहा है। दो आपके जो वाइपर के लिए पानी है, एक्चुअली वो यहाँ से निकलता है, यानी कि बोनट में उसका दिया गया। सेम पहले एक्चुअली wagon r में आता था, बट अब थोड़ा सा चेंज हो चुका है। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं wagon r के केस में क्या है कि यहाँ पे ग्रिल में भी आपको क्रोम का वर्क मिलेगा और एक बल्कि सा लुक आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। बट ये कहीं से भी स्पोर्टी नहीं लगती है, जो कि मुझे ऐसा लगता है पर्सनली। यहाँ पे थोड़ा सा देखने में आपको ऐसा कुछ देखने के लिए मिलेगा। अगर फ्रंट में देख सकते हैं, दो फ्रंट में यहाँ पे वाइपर मिलेंगे। साइड फेंडर की अगर मैं बात करूँ तो स्पेशली अगर आप wagon r में जब देखेंगे तो फेंडर में आपको यहाँ पे इंडिकेटर मिलेगा। बॉडी कलर्स आपको ओ आर एम प्लस में बॉडी कलर डोर हैंडल्स देखने के लिए आपको मिल जाते हैं। साथ में जो इसके व्हील कवर दोस्तों गाड़ी के अंदर रखे हुए हैं। टायर साइज की अगर मैं बात करूँ तो इसका जो एग्जैक्टली टायर प्रोफाइल है that is one sixty five oblique seventy R fourteen का टायर साइज मिलता है और अच्छा खासा ग्राउंड क्लियरेंस आपको देखने के लिए मिल जाता है। अगर बात की दोस्तों आर फोर्टीन का टायर साइज मिलता है, बट जो इसका ग्राउंड क्लियरेंस है वन सिक्सटी फाइव एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस आपको इस गाड़ी में देखने के लिए मिलता है। ऑन दी अदर एंड अगर आप मारुति इग्निस को लेते हैं तो इसका जो टायर साइज है एग्जैक्टली अगर मैं आपको बताऊं तो इसमें मिलता है आर फिफ्टीन, यानी कि एक इंच आपको टायर इसमें बड़ा मिलता है, देख सकते हैं। One seventy five oblique sixty five R fifteen का टायर साइज़ मिलता है। बट यहाँ पे क्या है, one sixty five oblique seventy R fourteen का टायर साइज़ आपको देखने के लिए मिल जाता है। और जो इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है that is one eighty M M ground clearance, यानी कि कह सकते हैं सिटी पर्पज से थोड़ी सी एस यू टाइप की हैचबैक से आ, की अपर की गाड़ी आपको इसमें देखने के लिए मिल जाती है। साइड फेंडर में आपको यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको इंडिकेटर मिल जाता है। Body colour door handles plus है, बॉडी कलर्स ओवर में आपको देखने के लिए इसमें मिल जाते हैं। और अगर बात की जाए गाड़ी की रियर प्रोफाइल के बारे में, तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि रियर प्रोफाइल दोनों ही गाड़ियों का लमसम सेम मिलेगा, मीन सिंपल से सारी चीज़ें हैं। यहाँ पे देख सकते हैं बड़ी सी आपको खंबे वाली लाइट आपको मिल जाती है wagon r में। रियर में आप देख सकते हैं हाई माउंटेड स्टॉप लैंप आपको मिल जाते हैं, दो आपको पार्किंग सेंसर प्रोवाइड किए जाते हैं। और ये है इसका जो बूट स्पेस एक्चुअली वो थोड़ा सा बड़ा मिलता है, मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। गाड़ी का जो बूट स्पेस है ये देख सकते हैं, बूट स्पेस इसमें अच्छा खासा मिल जाता है, तीन सौ चौदह लीटर समथिंग बूट स्पेस आपको इसमें मिलता है। सॉरी, तीन सौ इकतालीस लीटर का बूट स्पेस आपको इस गाड़ी में देखने के लिए मिल जाता है। बहुत ही ज़बरदस्त बूट स्पेस आपको इसमें मिलेगा। पार्सल ट्रे आपके रखी हुई है, रियर में सिक्सटी फोर्टी सीट स्प्लिट आप कर सकते हैं। ये आपकी wagon r है, अच्छा खासा बूट स्पेस आपको मिलेगा। अगर आपको स्पेयर व्हील देखना है दोस्तों तो स्पेयर व्हील रखा हुआ है, स्पेयर व्हील का साइज़ बिल्कुल सेम है, आर फोर्टीन का स्पेयर व्हील आपको देखने के लिए मिल जाता है। इंटीरियर आप चेकआउट कर सकते हैं। ये थोड़ी सी महंगी है कंपेयर टू इग्निस। अगर आप सिटी पर्पज से ले रहे हैं तो यहाँ पे आपको पीछे से लुक देखने में पता चल गया होगा कि भाई कौन सी गाड़ी लेने में ज़्यादा बेनिफिट रहेगा। जैसे कि देख सकते हैं कि पीछे से थोड़ी सी छोटी लग रही है और एक कॉम्पैक्ट में आपको देखने के लिए मिल रही है। अच्छी बात दोस्तों पता है क्या, वहाँ पे आपको दो देख सकते हैं, दो पार्किंग सेंसर है, बट यहाँ पे क्या है आपको फोर पार्किंग सेंसर प्रोवाइड किए जाते हैं और दो रिफ्लेक्टर मिलते हैं। रियर की tail lamp, connecting tail lamp है जो कि डोर पे और प्लस में यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाती है। हाई माउंटेड स्टॉप लैंप है और अगर आपको बूट ओपन करना है तो आपको यहाँ पे इसके की से करना पड़ेगा और यहाँ से भी आप डायरेक्टली कर सकते हैं, की से लॉक कर सकते हैं। और ये देख सकते हैं इसका भी बूट स्पेस भाई कम नहीं है, दो सौ साठ लीटर का बूट स्पेस आपको मिल जाता है। पार्सल ट्रे आपको इसमें नहीं मिलती है because this is base variant. और सिक्सटी फोर्टी वे में स्प्लिट आप इसको नहीं कर पाएंगे, आप इसे हंड्रेड परसेंट फोल्ड कर सकते हैं।
यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं ये आपका स्पेयर व्हील है। स्पेयर व्हील के अगर टायर साइज़ की मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपका आर फिफ्टीन यानी कि एग्जैक्टली बिल्कुल सेम साइज़ का आपको स्पेयर व्हील मिलता है। तो ये है नेक्सा, और नेक्सा में एक प्रीमियमनेस एक आपको अलग ही दिखेगी, भले ये ये बेस वेरिएंट है। इसकी सबसे अच्छी बात दोस्तों ये कि जब आप इस गाड़ी को चलाएंगे तो पावर बहुत ही अच्छा खासा आपको मिल जाता है, एक बहुत ही रिफाइंड इंजन आपको मिलता है। और जब गाड़ी को मतलब अगर मैं दोनों की बात करूँ, अगर आप ड्रैग रेस भी करेंगे ना तो या फिर ये गाड़ी सबसे पहले आगे जाएगी, जस्ट because ये 1.2 लीटर है और यहाँ पे आपको 1 लीटर इंजन देखने के लिए मिल जाता है। अब चलते हैं गाड़ी के अंदर। फर्स्ट ऑफ ऑल आ जाते हैं wagon r में। सो wagon r में आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको हाँ सेंट्रल लॉक आपको इस वाले वेरिएंट में मिल जाती है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं चारों पावर विंडो आपको मिल जाती है, लॉक ऑन का बटन आपको मिलेगा। ओवर में आप ओपन एंड क्लोज करेंगे मैनुअली, बट यहाँ पे आप इलेक्ट्रॉनिकली आप इसे एडजस्टमेंट कर सकते हैं। दो स्पीकर टू डिन ऑडियो सिस्टम आपको इसमें मिलता है। इंजन आइडल स्टार्ट स्टॉप का फंक्शन मिलेगा, ट्रैक्शन कंट्रोल दी है। 2023 की न्यू अपडेटेड आपकी wagon r मेरे पास सामने खड़ी हुई है। एबीसी पैडल आपको मिल जाता है, और अगर आपको बोनट ओपन करना है तो यहाँ से ओपन कर सकते हैं। साथ में स्टीयरिंग की अगर मैं बात करूँ तो आप इसे एडजस्टमेंट भी, भी कर पाएंगे, आप ऊपर नीचे आराम से एडजस्टमेंट कर सकते हैं, जैसे मैंने अभी किया हुआ। ये आपका स्पीडोमीटर है, 180 इसकी हाई स्पीड है। और ये जो मैंने चीज़ कही थी, जो इसका एसी है, ये थोड़ा सा काफ़ी प्रॉब्लमेटिक है, because ये फेस पे इसकी एयर नहीं आती है। जब आप चलाएंगे तो ऐसे कुछ हाथ पकड़ेंगे तो फिर यहाँ पे आपका इस तरीके से पूरी ये एयर कवर कर लेता है, या यहाँ पे पूरी टकरा जाती है, और जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है ड्राइवर को। जो मैंने ऑनरशिप रिव्यू लिया है लोगों से, उनके थ्रू मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं इसमें आपको टू डिन ऑडियो सिस्टम आपको मिल जाता है। मैं आपको दिखा देता हूँ इसमें क्या क्या चीज़ें मिलेंगी। सो आपको कुछ इस तरीके से आपको मिलेगा। इसमें आप ऑक्स वगैरह केबल लगा सकते हैं। एक आपको यूएसबी पोर्ट का ऑप्शन आपको मिल जाता है, ट्यून वगैरह यहाँ से चेंज कर सकते हैं, मेन्यू, डिस्प्ले, मोड, अलग अलग ऑप्शंस आपको देखने के लिए मिलेंगे। इवन आप इसमें कॉल रिसीव भी कर सकते हैं, कॉल कट भी कर सकते हैं। यहाँ पे ये सबसे अच्छी बात है दोस्तों। साथ में यहाँ पे म्यूट का ऑप्शन भी आपको मिल जाता है। ये आपका मैनुअल एसी के कंट्रोल्स आपको मिलेंगे। एक एसेसरी होल्डर चार्जिंग पॉइंट मिलेगा। 5 गियर मैनुअल स्पीड के साथ में गाड़ी आ जाती है। वापस से पैक कर देते हैं भाई। और यहाँ पे आप देख सकते हैं डिसेंट सा ग्लव बॉक्स आपको मिलता है। दो एयर बैग्स सेफ्टी पर्पज से आपको इसमें देखने के लिए मिल जाते हैं। मीन्स ठीक ठाक सा वर्किंग आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, प्रॉपर एक अच्छा खासा मिल जाता है। सीट में कुशनिंग जो है वो काफ़ी अच्छी खासी आपको मिलेगी। तो ये है आपकी न्यू wagon r 2023 की। अब अगर बात की जाए कि भाई कम पैसे में, ये तो 6 लाख में पड़ती है, वो भी एक्स कीमत में ऑन रोड तकरीबन 7 या 7.20 के आसपास पड़ेगी। वहीं पे इग्निस की अगर बात की जाए तो 5,84,000 रुपये में ये आपको एक्स शोरूम कीमत में पड़ती है।
और ये एक सिटी पर्पस से पर्सनली मेरे को बहुत ही प्यारी गाड़ी लगी। और दोस्तों इसमें पता है सबसे ख़ास बात क्या है कि सेफ्टी पर्पस से बहुत सारी चीज़ें आपको बेटर मिलती हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें आपको मिलता है हिल असिस्ट, ट्रैक्शन कंट्रोल आपको दिया जाता है जो कि काफ़ी बेहतर है। मीन्स आप इस गाड़ी को कहीं भी हिल एरियाज में भी लेके जाएंगे तो आपको सोचना नहीं पड़ेगा, आप आराम से चलाइए मस्त। 1.2 लीटर इंजन है, रिफाइंड इंजन आपको मिलता है, आराम से आप इस गाड़ी को चला सकते हैं। इवन दोनों ही गाड़ियों में 32 लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी के साथ में आ जाता है। साथ में जो माइलेज है ज़्यादा डिफरेंस नहीं क्रिएट करेगी, इसमें आपको 21 के एम पी एल का माइलेज मिलेगा और वहीं पे मारुति wagonr में आपको 24 के एम पी एल का मिलता है पेट्रोल में, कंपनी जो कहती है, बट एक्चुअल में ऐसा कुछ नहीं रहता, थोड़ा बहुत कम ही आपको मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं फ्रंट की दो पावर विंडो यहाँ मिलेंगी इसमें, लेकिन दोस्तों क्या है कि रियर में पावर विंडो आपको नहीं मिलती है। साथ में दोस्तों देख सकते हैं अगर आपको डोर ओपन एंड क्लोज करना है, ये अलग ग्रैब हैंडल आपको मिलता है जो कि काफ़ी बढ़िया है, मतलब अच्छी खासी पकड़ बना बना के आप चल सकते हो, आपको काफ़ी मज़ा आएगा। अगर आपको डोर जो ओ आर एम है उसे आपको कुछ भी करना है तो आपको मैनुअली करना पड़ेगा, इलेक्ट्रॉनिक कोई भी एडजस्टमेंट आपको नहीं मिलेगा। जो इसका स्टीयरिंग है उसे आप एडजस्टमेंट कर पाएंगे, ऊपर नीचे कुछ इस तरीके से एडजस्टमेंट कर सकते हैं। टिल्ट वे में टेलीस्कोपिक खैर आपने ये इसका हॉर्न है। हेडलैम्प एडजस्टेबल आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। बोनट के लिए यहाँ पे आप ओपन कर सकते हैं, यहाँ पे आपको एबीसी पैडल देखने के लिए मिलेगा। कोई भी ऑडियो कंट्रोल सिस्टम आपको ऐसा कुछ यहाँ पे नहीं मिलता है। एसी के कंट्रोल्स आपको मिलते हैं मैनुअली, 120 वाट मैक्स आपको देख सकते हैं। ये आपका एसेसरी होल्डर चार्जर है, फ़ोन वगैरह रख सकते हैं। दो आप यहाँ पे कप होल्डर आपको मिल जाते हैं। और ये है आपका एक बहुत ही बड़ा सा डिसेंट ग्लव बॉक्स, प्लस में ऊपर कंपार्टमेंट भी है, जैसे बुक रखने के लिए देख सकते हैं, बुकलेट के लिए एक अलग से कंपार्टमेंट आपको दिया गया है जिसमें कि छोटी सी डायरी या वॉलेट काफ़ी कुछ रख सकते हैं। अलग अलग सा कंपार्टमेंट है, थोड़ा सा प्रीमियमनेस आपको मिलेगा। इवन इसके जो एसी का देख सकते हैं यहाँ पे आपको दिया गया है, तो ये चीज़ काफ़ी बेहतर है। जैसे आप गाड़ी चला रहे हो तो एटलीस्ट आपको सीधा है, मतलब ये तिरछा नहीं जा रहा है, ये सबसे बेस्ट चीज़ है। और ये तो खैर आपका फेस पे ही आएगा। काफ़ी बढ़िया चीज़ें लगी इस गाड़ी में। सबसे अच्छी चीज़ चीज़ ये है दोस्तों कि जब आप सिटी में चला रहे होगे तो आपको मीन्स अंदर बैठोगे तो ऐसा लगेगा छोटी गाड़ी चला रहे हो, बहुत ही परफेक्टली, मतलब आप सिटी पर्पज़ से बेस्ट है। माइलेज भी बेहतर आपको इस गाड़ी में देखने के लिए मिल जाता है। एक दो रीडिंग लैंप आपको मिल जाते हैं यहाँ पे, सिंपल सा देख सकते हैं। और ये है आपका सनवाइज़र, बिल्कुल प्लेन मिलेगा, क्वालिटी जिनकी भी बेहतर है। इसके रियर में आप देखेंगे आपको हाथों से ही विंडो को अप एंड डाउन करना पड़ेगा और 1 लीटर की बोतल आप आराम से रख पाएंगे। आप बाकी स्पेस आप देख सकते हैं, अच्छा खासा स्पेस आपको मिल जाता है। तीन लोग बहुत ही कंफर्टेबली बैठ सकते हैं, बहुत ही आराम से बैठ सकते हैं, उनको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी। मैं आपको दिखा देता हूँ बैठ के।
यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं तीन लोग बहुत ही आराम से बैठ सकते हैं। इवन जो बीच वाला बंदा बैठेगा सो कुछ इस तरीके से बैठेगा और बहुत ही कंफर्टेबल राइड को एंजॉय आराम से कर पाएंगे। साथ में दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि अभी क्या है 2023 की जितनी भी गाड़ियाँ आ रही हैं उन सभी में आपको तीन अलग अलग सीट बेल्ट मिल रही है, यानी कि पीछे ये कंपनी को पता है कि भाई तीन लोग बैठते बैठते हैं और तीनों बंदों के लिए अलग से सेपरेटली, जैसे कि लेफ्ट यहाँ पे देख सकते हैं लेफ्ट साइड के लिए अलग से दिया गया है, बीच में के बंदे के लिए अलग से दिया गया है और जो यहाँ पे बैठेगा उसके लिए अलग से है, लेकिन हेडरेस्ट दो आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। तो ये है 2023 की इग्निस जिसमें कि कंपलसरी हो गया है। इवन अभी जितनी भी गाड़ियाँ आ रही सभी में भाई ई एल आर टाइप जो सीट बेल्ट है वो आपको इसमें देखने के लिए मिल जाती है। अब चलते हैं मारुति wagonr में। तो जब wagonr में अगर आप आएंगे तो भाई wagonr में देख सकते हैं कुछ इस तरीके का इंटीरियर आपको मिलेगा। इस गाड़ी की पता है आपको बल्कि कहाँ से लगती है, सबसे कुछ चौंकाने वाली बात मैं आपको बताऊं, जो इग्निस है वो चौड़ी है मारुति wagonr से, लंबी भी है मारुति wagonr से, बट जो हाइट एक्चुअल में है वो wagonr से थोड़ी सी कम है। एग्जैक्टली मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या है, उससे पहले आपको दिखा देता हूँ कि सीट का कंफर्ट बहुत ही अच्छा खासा है, बट यहाँ पे थोड़ा सा थाई सपोर्ट आपको कम मिलता है। जैसे देख सकते हैं अभी मैं बैठा हूँ तो मेरे को ये थाई सपोर्ट काफ़ी ज़्यादा कम मिल रहा है और कंफर्ट थोड़ा सा कम है कंपेयर टू इग्निस। आपको नहीं मानते हैं तो फिर आप चाहें तो खुद भी ट्राई इस चीज़ को कर सकते हैं, बिकॉज बहुत ही ज़रूरी है। ज़िंदगी में पहली बार गाड़ी लेते हैं तो फिर आई थिंक कुछ चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरी होता है। यहाँ पे देख सकते हैं सिक्सटी फोर्टी वे में स्प्लिट कर सकते हैं, दो हेडरेस्ट मिल जाते हैं, तीन बंदों के लिए अलग से सेपरेटली यहाँ पे सीट बेल्ट का चीज़ें दी जाती हैं जो कि बहुत ही ज़रूरी है। हिल असिस्ट आपको wagonr में नहीं मिलेगा, रियर में पावर विंडो आपको दी जाती हैं, डोर हैंडल आपको सिल्वर कलर में देखने के लिए मिल जाता है। अब अगर मैं बात करूँ इनके साइज़ के बारे में तो वो मैं आपको बता दूँ, पहली चीज़ तो चौबीस सौ पैंतीस एम एम का व्हील बेस दोनों ही गाड़ियों में देखने के लिए मिल जाते हैं। हाइट की अगर मैं बात करता हूँ तो जो इग्निस है वो आपकी है पंद्रह सौ पंचानवे एम एम और जो आपकी wagonr है वो सोलह सौ पचहत्तर एम एम आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है। दैट्स वाई आपको जो wagonr है वो थोड़ी सी बल्कि आपको गाड़ी लगती है। अगर मैं लेंथ बात करूँ तो इग्निस की लेंथ है सैंतीस सौ एम एम, वहीं पे wagonr की लेंथ है छत्तीस सौ पचपन एम एम, विड्थ है सोलह सौ नब्बे एम एम इग्निस की, सोलह सौ बीस एम एम है wagonr की। सो, दोस्तों आपको पता चला ना कि इसकी हाइट केवल थोड़ी सी ज़्यादा है, बाकी हर मामले में ये गाड़ी ज़्यादा बेहतर है। बाकी आपकी चॉइस है दोस्तों कि आपको कौन सी पसंद आती है, लेकिन अगर मेरे अकॉर्डिंग पूछेंगे तो वैल्यू फॉर मनी जो वेरिएंट है या वैल्यू फॉर मनी जो प्रोडक्ट है वो आपको नेक्सा प्रोवाइड कर रहा है, वो है मारुति इग्निस, जो कि आपको लेना चाहिए, बहुत ही अच्छा रहेगा अगर आप लेते हैं तो। बाकी आपकी चॉइस है, आप चाहें तो wagonr भी ले सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। मिलते हैं नए वीडियो के साथ में। Thank you so much.